हाई गाईज माईनेम इस अनकित वेलकम बैक तो मैं चैनल सो आज की वीडियो में हम रिलेस्टिक हेर ड्रॉ करना सीखेंगे तो आज की जो हम यह स्टॉ करने वाले हैं वो हर्माइनी ग्रेंजर यानिक एमा वाट्सन के हैं जो कि ब्लॉंड एर्स है अगर आपको टुटॉरि सोाइब दो कहने में से हुआर सोह सोगा तो चलिये शिरू करते हैं । का तो बिलंद हीयर्स का ड्रॉ करने के लिए मैं जो क्लेर यूज करने वाला हो वो हैं ब्लाइक ड़ोंड लाइक दाफे प्रॉंड और Gulden तो बैसिकली मैं मैं इसको ड्रॉ करने के लिए लेरिंग मेथड का यूज करूंगा यानि की लेयर बाई लेयर चलेंगे तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा गॉल्डन कलर की एक लाइट लेयर ड्रॉ करूंगा जैसे कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे होंगे तो गॉल्डन कलर की लेयर ड्रॉ करने के बाद मैं लाइट ब्राउन कलर की एक लाइट लेयर और दूंगा उसके उपर और तो यह सब करने के बाद मैं डार्क ब्राउन कलर का यूज़ करके रेट्रेंस वोटम में देखके जहां-जहां पर टाक शेट्स हैं वह एरिया आउप्ट करूंगा और उसके बाद मैं ब्लैक कलर का यूज़ करूंगा बेच में हलके हलके लाइंस जो़ घरने के लिए ताकि थोड़ा रियलिस्टिक एफेक्ट आए और एंड में मैं क्या करता हूं कि वाइट कलर पैंसिल का यूज करके पूरे हैर्स को ब्लेंड कर देता हूं और जहां पर मुझे ब्लैक पार्ट आप्ट करना है वहां पर मैं ब्लैक और डाक ब्राउंड का यूज करूंगा लेरिंग मेथड से पहले में ब्लैक कलर के क्लियर लगांगा उसके बार डाक ब्राउंड यूज करूंगा और एंड में ब्लैक कलर से डाक कर दूंगा पूरी एरिया को ताकि वह थोड़ा मैच करे है उसके साथ अब और यह जाद रखो कि है अब आउट लेंड रोगे तो वह लाइट हैंग से ड्रॉब करना और जो इसकी डारेक्शन से हैं यह का फ्लो है वह पहले से ही ट्रॉब कर लेना ताकि बाद में हमको श्ट्रोक्स देने में आसानी हो यह तो बाद में कापिलों कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर हैर्स अच्छे से नहीं बन पाते हैं और यही प्रोसेजर के साथ हम सेकेंड साइड भी हैर्स ट्रॉब करेंगे झाल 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 तो यह था पूरा टुटोरियल हेर्स का अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना और अगर कोई क्वेशन हो तो कमेंट सेक्शन में या फिर इंस्टाबर डियम गर के पूछ सकते हो और ऐसे ही अमेजिंग टूटोरियल्स और स्कैचिस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू